So hey guys welcome back to the ergreat YouTube channel. आज हम बनाएंगे इस Amplifier बॉक्स को, जिसे आप किसी भी स्पीकर में यूज कर सकते हो। बहुत ही सस्ते दाम में आप इसे अपने घर पे बना सकते हो। गाइज इसमें volume, bass, treble plus Bluetooth module के साथ में कनेक्शन होगा सारा चीज। और इसके बैक साइड में स्पीकर्स कनेक्ट करने के लिए पोर्ट हम लगाएंगे। प्लस में Amplifier बोर्ड के लिए वेंटिलेटर का भी सिस्टम मैंने बनाया है, जो कि इसके लुक को भी और बेहतरीन बना देता है। तो आइए गाइज इस Amplifier बोर्ड को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस Amplifier को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चार इंच के पीवीसी पाइप को इस तरह से काट लेना है 18 सेंटीमीटर के साइज में, और इसे गैस के चूल्हे में इस तरह से सेकने के बाद यह सॉफ्ट हो जाएगा। किसी स्ट्रेट मटेरियल से दाब के हमें इसे सीधा कर लेना है एंड then इसी प्रकार से हमें सारे पीवीसी पाइप्स को सीधा करके स्ट्रेट कर लेना है। उसके बाद Amplifier का साइज हमारा 18 बाई 22 सेंटीमीटर का होगा, तो दो से तीन पट्टी को काट लेना है इस साइज में और पाँच सेंटीमीटर बाई 22 सेंटीमीटर का काट लेना है। दो तीन लेयर देख सकते हो मैंने इस तरह से काट लिया है। उसके बाद जो लेफ्ट और राइट साइड का पट्टी है उसमें हमें इस तरह से मार्क कर लेना है। फिर जो फ्रंट साइड का और बैक साइड का पट्टी है उसमें इस तरह से मार्क करके हमें सोल्डरिंग आयरन से इस तरह से गला करके बीच में गैप कर लेना है और इसे हमें हैक्साव ब्लेड से बीच में डाल के काट लेना है। काट लेने के बाद इस तरह से गैप हो जाएगा फ्रंट वाला और बैक वाला पट्टी। अब गाइस आइए इन सारे पट्टियों को एक साथ में हमें फेविक्विक को यूज करके चिपका देना है। हमारा जो टॉप साइड का पट्टी होगा ना उसको भी हमें सोल्डरिंग आयरन से गला करके गैप करके भी हमें काट लेना है इस तरह से। उसके बाद इसे भी फेविक्विक से हमें चिपका देना है। यहाँ पर अच्छे से फेविक्विक लगाना ताकि यह उखड़े नहीं। एंड दोनों साइड साइड वाले पट्टी में हमें इस तरह से ड्रिल कर लेना है मार्क किए हुए पॉइंट पे। Amplifier बोर्ड जो भी थोड़ा बहुत हीट होगा उसके गर्म हवा बाहर आएगा इन सारे होल से। मैं यह डिजाइनिंग में होल कर रहा हूँ, यहाँ पर आपको जिस तरह से अच्छा लगे उस तरह से होल कर सकते हो। उसके बाद बॉक्स को हमें सैंड पेपर से रगड़ करके स्मूथ कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से। अब टॉप साइड के लिए एक और पट्टी लेना है और चार स्क्रूज के लिए हमें ड्रिल कर लेना है और चार स्क्रूज से भी हमें इसे टाइट कर देना है। फिर से इसे रगड़ करके हमें फ्रंट साइड में एक और पट्टी को लगा देना है। फ्रंट साइड वाले पट्टी में मैं यहाँ पे दो स्क्रूज ही लगाऊंगा। और देखिए गाइज मैंने यहाँ पर Bluetooth मॉड्यूल, Volume, Bass और Treble के लिए भी ड्रिल कर रखा था इस पैनल पे। और इसे लगाने के बाद एक बार और हमें स्मूथ कर लेना है रगड़ करके सैंड पेपर में इस बॉक्स को। एंड then अब आइए हम इसमें पेंट करेंगे। देखिए स्प्रे पेंट मैं यूज कर रहा हूँ गोल्डन कलर का, आप कोई सा भी कलर यूज कर सकते हो। और ये देखिए हमारा बॉक्स सूख करके रेडी हो चुका है। चलिए अब इसमें हम पार्ट्स को ऐड करेंगे। सबसे पहले तो मैं इसके बैक साइड में पैड्स को चिपका दे रहा हूँ। इन सारे पैड्स को मैंने थ्री डी प्रिंटर से प्रिंट किया हुआ है। आप चाहे तो हार्डवेयर के शॉप से भी खरीद सकते हो और उसे चिपका सकते हो। उसके बाद स्पीकर वायर कनेक्टर को भी मैं बाहर से लगा देता हूँ, अंदर से सही से नहीं लग रहा था। इसमें वैसे कोई दिक्कत नहीं है, मैं दो नट बोल्ट से टाइट कर देता हूँ इसे। उसके बाद पावर सप्लाई के लिए ये देखिए मैं यूज कर रहा हूँ इस 12 वोल्ट फीमेल जैक का, और इसे लगा करके ग्लू स्टिक से अच्छे से चिपका देता हूँ। उसके बाद गाइज Amplifier बोर्ड का हीटसिंक तो हमारा हीट होगा और ये है हमारा पीवीसी पाइप, तो ये तो गल जाएगा। तो हमें क्या करना है, एक एमडीएफ बोर्ड या तो फिर कोई सा भी लकड़ी लेना है और उसे ग्लू स्टिक से इस Amplifier बॉक्स में चिपका देना है। उसके बाद इसमें हमें Amplifier बोर्ड को लगा देना है, स्क्रू से टाइट कर देना है। गाइज मैं यहाँ पर 6283 का Amplifier बोर्ड यूज कर रहा हूँ, आप कोई सा भी Amplifier बोर्ड यूज कर लेना। उसके बाद जो इनपुट पावर सप्लाई आएगा ना, वो मैं डायरेक्ट इस Amplifier बोर्ड में कनेक्ट कर दे रहा हूँ, पॉजिटिव और नेगेटिव। आप चाहे तो एक स्विच भी ऐड कर लेना। एंड देन स्पीकर्स के वायर को भी मैं इस Amplifier बोर्ड में कनेक्ट कर देता हूँ। गाइज जितना भी वायर्स मैं कनेक्ट कर रहा हूँ ना Amplifier बोर्ड में, उन सारे की वायरिंग्स का वीडियो मैंने डिटेल में ऑलरेडी बना रखा है। ये रहा थंबनेल और इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो आप टोटल वायरिंग। अब देखिए मैं इसमें पोटेंशियोमीटर्स लगाने के बाद 103, 104 के पीएफ और 4.7 किलो ओम का Resistor, Volume Bass और Treble का कनेक्शन कर लेता हूं। गाइज ऑडियो का इनपुट आउटपुट वायर जितने भी है सारी चीज मैंने डिटेल में उस वीडियो में बता रखा है, तो इस वीडियो को जरूर देख लेना कंप्लीट वायरिंग के लिए। और आपको अगर आता है तो बहुत ही बेहतरीन है। देखिए मैंने इसमें ऑडियो के वायर को भी कनेक्ट कर दिया हुआ है और ये हमारा अब Volume, Bass और Treble का कंप्लीट कनेक्शन हो चुका है। अब Bluetooth मॉड्यूल को 5 वोल्ट पावर सप्लाई देने के लिए 7805 के वोल्टेज रेगुलेटर को मेन पावर सप्लाई में मैं यहाँ पर सोल्डर कर दे रहा हूँ और यहाँ से आउटपुट पावर के लिए भी इसके कनेक्टर को मैं सोल्डर कर दे रहा हूँ। उसके बाद Volume से जो आउटपुट आएगा ऑडियो, वो हमारा Amplifier बोर्ड के इनपुट में भी कनेक्ट कर देता हूँ, लेफ्ट, राइट और ग्राउंड को। अब देखिए ये रहा हमारा Bluetooth मॉड्यूल, नॉर्मल वाला Bluetooth मॉड्यूल जो हम यूज़ करते हैं, 90 से 120 रुपए में आ जाता है। इसे मैं इसमें लगा देने के बाद दो स्क्रू से टाइट कर देता हूं एंड देन पावर सप्लाई के वायर और ऑडियो के वायर इसमें कनेक्ट करके इसके टॉप वाले पट्टी को लगा देना है। उसके बाद फिर इसके फ्रंट वाले पट्टी को भी मैं स्क्रू से टाइट कर देता हूँ। बस ये हमारा Amplifier बन के रेडी हो चुका है गाइस। अब हमें फाइनल स्टेप में पोटेंशियोमीटर्स में नॉब लगा देना है, Volume, Bass और Treble में। जो नॉब आपको पसंद आए वो लगा देना, जो आपका लुक बेहतरीन लगे। देखिए मैंने इसे लगा दिया और कितना सुंदर लग रहा है यह देखने में। आप इसे कहीं भी यूज कर सकते हो, प्रोफेशनल यह Amplifier बन चुका है अब हमारा। चलिए अब इसकी साउंड क्वालिटी चेक करके दिखा देता हूं मैं।
इस Amplifier बोर्ड पे मैंने स्पीकर्स के वायर को कनेक्ट कर दिया है, देखो यहाँ पे, और इसमें मैं पावर सप्लाई देने जा रहा हूँ एक 12 वोल्ट के बैटरी से। इसमें मैंने कोई स्विच नहीं लगाया है, एक्सटर्नल स्विच आप लगा सकते हो और लगाना है तो आप यहाँ इधर भी कहीं लगा सकते हो या बैक साइड में भी लगा सकते हो। मैंने पावर सप्लाई जैसे ही दिया, ये हमारा ऑन हो चुका है। मैं अब Bluetooth मोड से इसको कनेक्ट करके म्यूजिक को चेक करके दिखाने जा रहा हूँ।
Bluetooth mode paired.
चलिए हमारा पेयर हो चुका है और Volume मैंने यहाँ से फुल कर रखा है और अब यहाँ से देखो।
चलिए सबसे पहले मैं आप सभी को Volume Bass Treble तीनों सुना कर दिखाता हूँ, उसके बाद थोड़ा सा म्यूजिक को सुनाऊंगा। तो आप सभी को अभी Volume Bass और Treble, जो Bass और Treble है खास करके उन दोनों में फ़र्क पता चल रहा होगा साउंड की क्वालिटी में, और नहीं पता चल रहा है तो आप खुद से बना के देख लेना, तभी पता चलेगा। तो I hope ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दो, और इस चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को भी SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लो। THANK YOU guys इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, keep watching more videos on ergreat YouTube channel. Bye.